सो मेरे प्यारे बच्चे पार्टी नमस्कार once again welcome to Sachin sir physics the finest and easiest way to learn the concept the channel and the place where you can feel the physics and then you realize that you are in इश्क मोहब्बत विद physics. फेल कोई भी नहीं होगा अगर आप ब्रह्मास्त्र चला के आ रहे हो तो। ये तो जो बच्चा डे वन से देख रहा है उसे पता ही चल गया होगा। अब ये आखिरी क्लास है बच्चा ब्रह्मास्त्र का। अगर आपने आठ लेक्चर कॉन्सेप्ट के और क्वेश्चन प्रैक्टिस के ढंग से देखे हैं ना, दुनिया की कोई भी शक्ति आपके सामने आकर के खड़ी हो जाए और आपको फेल कराने की कोशिश करे, बट अगर आपके अंदर पावर है बाबा एसएसपी के इन लेक्चर्स का, दिल से अगर आपने सुना है, कोई भी फेल नहीं कर सकता है आपको। अच्छे मार्क्स के आने के हंड्रेड परसेंट गारंटी है, ये फिक्स है, फेल कोई भी नहीं होगा। शर्त इतनी है, कॉपी छोड़ के मत आना, सप्लीमेंट्री में लिख करके आना। न्यूमेरिकल्स आपको शुरू में जो बच्चे लास्ट क्लास में पढ़ते हैं उनको ऑब्वियस ही बात है लास्ट क्लास में नहीं हो पाता है बच्चा Physics में सारे कॉन्सेप्ट को क्लियर करके न्यूमेरिकल्स लिखना। बट मैं आपको इतना जरूर कहूंगा कि अगर आप मेरे ये लेक्चर्स क्वेश्चन प्रैक्टिस वाले भी देख रहे हैं ना, similar question you will see in your question papers, और उसके अंदर आप क्या करेंगे कि इससे रिलेटेड formula लिख करके आना, ठीक है। सो ऑल द बेस्ट मेरे प्यारे बच्चों, मैं मिलूंगा आप लोगों के साथ एक और बहुत प्यारे से वीडियो के साथ कल भी। लेकिन चलिए अभी हम चैप्टर 11, 12, 13 एंड 14 का क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेते हैं। अगर आपने नहीं देखा है मॉर्निंग का क्लास, मेरे रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि मॉर्निंग वाली क्लास को भी 1.5x की स्पीड पे देख लो, क्योंकि थियरी डेरिवेशन से आप पास हो जाओगे। न्यूमेरिकल्स आपके समझ में शायद कम आता है, उन बच्चों से कह रहा हूँ जो लास्ट लास्ट में 10-12 दिन पहले पढ़ने की शुरुआत करते हैं। ऐसे बहुत सारे विद्यार्थी हैं। बाकी जो बच्चे लगातार सीरीज़ को देखते हुए आए हैं, चाणक्य नीति, दबंग बैच, उन्हें तो Physics के साथ 100% प्यार हो चुका होगा। और लास्ट में जिन भी बच्चों को बाबा एसएसपी मिले हैं उनको लगता होगा कि यार ये इंसान पहले क्यों नहीं मिला यार। ठीक है बच्चा, चलिए एंड हियर वी गो। तो आप देख ही रहे हैं हमारा पैटर्न एकदम बोर्ड के लेवल का होता है कि जिस तरीके से CBSE बोर्ड में पेपर आएगा वैसा ही। तो हम 11, 12, 13, 14 में से देखते हैं कौन कौन से क्वेश्चंस एमसीक्यूज में होते हैं, किस तरह के क्वेश्चंस आपके केस स्टडी में है। हमने हर तरह के सवाल को उठाए हैं। ये TELEGRAM का स्कैनर है बच्चा, कर दीजिए। जैसे ही लेक्चर खत्म होगा यू विल सी द आपका ये जो मैं यहाँ पर नोट्स बनाऊंगा वो आपको मिल जाएगा। चलिए सबसे पहले एमसीक्यूज देखते हैं। बहुत चुने हुए एमसीक्यूज हैं, इतना भी रट के जाओगे भाई साहब तो दो चार तो फंसेगा ही फंसेगा। इधर उधर मुंह मारने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि मैं यहाँ भी मार लूँ या इधर भी देख लूँ, भाई तेरा क्या इतना है बता तो क्या है, ये सब करने की जरूरत नहीं। आप इतना मेहनत कर लो बच्चा तो कहीं भी मुंह मारने की जरूरत नहीं पड़ेगी। समझ गए ना कि हम चीटिंग के सहारे पास हो जा रहे हैं। यार अपने दम पे जियो, क्या दिक्कत है बच्चा, पढ़ाई करो, है ना। चलिए, so energy of a photon of wavelength lambda is, चला जा बच्चा, राइट, बाबा एसएसपी के बच्चा पार्टी है, जरूर हम करके जाएंगे। सो एनर्जी ऑफ फोटोन सुबह में ही पढ़े हुए यार, एनर्जी इज इक्वल टू क्या होता है बच्चा, एच एफ, एकदम दिमाग के अंदर रटा जाना चाहिए, एच सी अपॉन में लैम्डा, ये हो गया, ठीक है। आइए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है फोटोन ऑफ एनर्जी 3.2 ईवी। अब फोटोन की जो एनर्जी है वो 3.2 ईवी है एंड uh, मतलब कि एच एफ की जो वैल्यू है, एच एफ वो आपका 3.2 ईवी है। ऑल राइट, एच एफ आपका 3.2 ईवी है and are incident on the photosensitive surface if the stopping potential for the emitted electron is, stopping potential मतलब कि, स्टॉपिंग पोटेंशियल मतलब कि V naught 1.5 voltage, the work function. देखो फॉर्मूला क्या था कि आप जो भी एनर्जी देते हो H F E V naught क्या था, half M V square maximum, यही था ना, is equal to E V naught is equal to H F minus में फाई नॉट। हमको क्या चाहिए बच्चा, वर्क फंक्शन चाहिए, तो वर्क फंक्शन हो जाएगा एच एफ माइनस में E V naught. H F यानी given energy which is 3.2 and then E V naught यानी कि 1.5, तो वही हो गया ई वी नॉट। वोल्टेज दिया है उसको खाली आप 1.6 point six into ten raise to minus nineteen से मल्टीप्लाई कर दीजिए, दैट मीन्स ई के साथ मल्टीप्लाई करिए, you will see the answer. तो तीन में से एक गया तो लगभग दिख गया आंसर, 12 में से 5 गया तो 7, 1.7 ईवी। ठीक, चल बच्चा अगले पर चलते हैं। अगला सवाल है light of frequency nu mu F जो पढ़ना पढ़ सकते हो, incident on the metal surface whose work function is W naught. Again the formula is one by two M V square maximum is equal to H F minus में फाई नॉट, उसको हम डब्ल्यू नॉट कह रहे हैं अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन, बराबर। फिर कहता है the kinetic energy of the emitted electron is K, kinetic energy of the emitted electron is K, okay. If the frequency of the incident light is doubled, अगर हम फ्रीक्वेंसी को डबल कर दें मतलब कि ये बच्चा कितना हो गया, इतना हो गया। देखिए ध्यान से समझिए, आप अगर हमारे ब्रह्मास्त्र के लेक्चर्स को देख रहे हैं बच्चा, फिर आपको कहीं कहीं कुछ देखने की आवश्यकता नहीं है। रिकॉर्डिंग रखने के पीछे का कारण यही है ताकि आपका समय बच सके, आप चीज़ों को याद कर सके, लिख सके, राइट। वरना मैं यही सब चीज़ें कराता तीन तीन घंटे में लाइव आके, कोई मतलब नहीं है, टाइम जाएगा बच्चा। तो एकदम शांति से सारी चीज़ों को देखिए और इसको छाप लीजिए बाबू, यहाँ पे, यहाँ जो दिमाग के अंदर ठूस लीजिए। फ्रीक्वेंसी देखो डबल बोला है, okay, that is double and the kinetic energy of the emitted electron will be, work function तो वही रहेगा, डब्ल्यू नॉट ही होगा। हम इसको क्या कह सकते हैं बच्चा कि एच एफ, एच एफ, अब ये देखिए ये आपका है टू एच एफ माइनस में डब्ल्यू नॉट, इक्वेशन नंबर 2। अब आप खुद देखिए ना कि के डैश किससे ज़्यादा है, के डैश आपका किससे ज़्यादा है, देख करके बताइए, सोचिए। टू के के बराबर है क्या? नहीं, टू के के बराबर तो नहीं है। मोर देन टू के है क्या? सोचो, मोर देन टू के ही हुआ ना। अगर मैं इसको ऐसा कर दूं, देखिए ध्यान से बच्चा, अगर मैं इसको ऐसा कर दूं कि जो एच एफ की वैल्यू है ये वो के प्लस डब्ल्यू नॉट हो गई, सो के प्लस डब्ल्यू नॉट माइनस में डब्ल्यू नॉट यानी कि work function, it is now two K plus two W naught minus W naught. See two W naught में से डब्ल्यू नॉट जाएगा तो डब्ल्यू नॉट हो जाएगा। तो इसका मतलब क्या हुआ बच्चा कि जो काइनेटिक एनर्जी एमिटेड इलेक्ट्रॉन्स की है it is greater than two K, obviously two K plus W naught है तो ये टू के से ज़्यादा हो जाएगा, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, मोर देन टू के।
करेक्ट, ऑल राइट। चलिए आगे का क्वेश्चन करते हैं। Photons of energies 1 EV and 2 EV, बहुत आता है ऐसा सवाल बच्चा। 1 ईवी और 2 ईवी वाला जो फोटोन है ऐसा गिर रहा है, are successfully incident on a metallic surface of work function इतना। Okay, the ratio of kinetic energy of the most energetic photoelectrons in the two cases will be, again the same formula. इसी पर से आप देखिएगा ना एमसीक्यू बाबू आपके पेपर में होगा, तो ये पहले वाले के लिए और ये दूसरे वाले के लिए, क्योंकि हमको रेशो ही पूछ रहा है। और फिर हम लिखते हैं H F minus phi naught, H F माने एनर्जी 1, तो ये आपका है एच एफ आपका 1 माइनस फाई नॉट, मतलब वर्क फंक्शन कितना है देखो 0.5 है, तो 0.5 हुआ। और दूसरा कौन सा बच्चा 2 माइनस 0.5, तो 1 माइनस 0.5 0.5, 2 माइनस 0.5 यानी कि 1.5, तो 1/3 हो गया ना। यस, आंसर हो गया। देखिए सिंपल है, है कि नहीं। अब जो बच्चा अब इसी को सोचेगा हम यहाँ से भी मुंह मार लेते हैं, यहाँ से मुंह मार लेते हैं, क्या पता वो कहीं और से मुंह मार रहा होगा बच्चा, समझ रहे हैं ना। हमारे <laughs> कहने का मतलब है चीटिंग कर रहा होगा। अब चीटिंग में थोड़ी ना सही है कि वो ससुरा जो जहाँ दिख रहा है वो भी सही होगा। बुझा रहा है हम क्या कह रहे हैं बच्चा। हाँ, तो इसको बहुत सावधानी से बाबू, अगर आप पढ़े हैं अच्छे से तो आप आराम से पास हो सकते हैं, घबराइए बिल्कुल नहीं, आराम से पास होंगे। इतने क्वेश्चंस कम से कम करके जाइए आप, मेहनत तो आपको करनी पड़ेगी, राइट। चलो next question, which of the following statement is not correct according to Rutherford model. अब रुदरफोर्ड का कितना सिंपल सा मॉडल था कि भाई वो बोले थे कि इलेक्ट्रॉन जो होता है घूमता रहता है, लेकिन अब लगातार एनर्जी को बाहर निकालता है, most of the part of the atom is empty होता है। मोस्ट ऑफ ये तो पहला सही हो गया बट गलत है, करेक्ट इनकरेक्ट बोल रहे ना, नॉट करेक्ट। हाँ, electron revolve nucleus under the influence of, ये भी सही है, मतलब आंसर नहीं, मोस्ट पार्ट ऑफ द ये भी सही है। The stability of atom was established by the model, गलत, ये तो बोहर मॉडल से आया था, मतलब यही गलत है और यही सही है। It is not correct statement but this was the demand of the question. Okay, अगला प्रश्न है the radius of the nth orbit. कितना सिंपल है बच्चा, R proportional to N square है ना, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा R proportional to N square. Next question है the potential energy of an electron in the second excited state in the hydrogen atom is. Second excited state minus में थ्री, माइनस में क्या था, थ्री पॉइंट फोर, माइनस में बोलो नहीं, माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स सबसे पहले आता है, फिर माइनस में थ्री पॉइंट फोर, माइनस में वन पॉइंट फाइव वन, माइनस में जीरो पॉइंट एट फाइव, आज के क्लास में ही कराया। अब सेकेंड एक्साइटेड स्टेट का मतलब है कहाँ से कहाँ तक, वो यहाँ से जाके यहाँ जा रहा है। सेकेंड का मतलब हुआ वन से सीधा जंप मार रहा है कहाँ, तीन पे, यहाँ पे। तो इसका आपको क्या मिलेगा आंसर बच्चा, क्या पूछ रहा था, potential energy of an electron in the second excited state in the hydrogen atom will be. चलो दिमाग लगाओ, पोटेंशियल एनर्जी बोल रहा है, ये जो फॉर्मूला है मतलब कि ये जो इक्वेशन है ये तो आपका टोटल एनर्जी का है, तो हमको total energy for second excited state तो मिल गई बच्चा।
क्या मिल गई टोटल एनर्जी? माइनस में 1.51, ये रही। लेकिन आपको मैंने एक ट्रिक सिखाया था कि जब ऐसा क्वेश्चन बहुत पूछता है, जब आपको टोटल एनर्जी दिया हो, काइनेटिक पूछ रहा हो, पोटेंशियल पूछ रहा हो, तो ये ट्रिक याद रखो, ये आपकी बड़ी हेल्प करेगा। पी के टी ऐसे याद रखो, P K and then T. Last last में आपको ट्रिक की जरूरत है। पी फोर टू एक्स, ऐसे <laughs> पी फोर टू एक्स नहीं होता, पी पोटेंशियल एनर्जी होता है। You can remember like this, two x minus x and then x, two x minus x and then x. मतलब हम क्या कहेंगे कि अगर हमारे पास total energy minus one point two x में से एक्स जाता है, एक्स आता है ना, तो आप ऐसे याद रख लो कि टोटल एनर्जी आपकी माइनस वन पॉइंट फाइव वन है, तो ये प्लस वन पॉइंट फाइव वन हो जाएगा, और ये two into minus one point five one मतलब थ्री पॉइंट, और वो भी माइनस में, हाँ तो माइनस में थ्री पॉइंट जीरो टू, सही है। चलो यस, देखिए इतने बड़े कैलकुलेशन से आप बच जाएंगे। आप सीधा ये याद रखिए पी के टी, इनमें से एक भी वैल्यू हमको पता होगा तो हम आराम से कर लेंगे। फिर से समझ लो, टोटल एनर्जी आपका माइनस वन पॉइंट फाइव वन आया, मतलब एक्स की कीमत आ गई, माइनस कर देंगे, minus minus plus one point five one, this will be your kinetic energy. And then potential energy क्या होगा, सीधा सीधा उसके साथ मल्टीप्लाई, यानी माइनस में three point zero two is the answer. अगला प्रश्न है द रेडियस ऑफ द, अरे भैया काहे परेशान कर रहे हैं सब लोग, आजा बच्चा। हाँ, तो the radius of the inner most electron orbit of the hydrogen is this, the radius of the third orbit. क्या फॉर्मूला था बच्चा? R proportional to N square into this value five zero point five three into ten power minus में इलेवन, डायरेक्ट फॉर्मूला है। एन स्क्वायर कौन सा बोलता है ऑर्बिट? थर्ड, तो तीन का स्क्वायर कितना हो गया, नौ, नौ पचे पैंतालीस, फोर फाइव समथिंग है, यस ये रहा four point seven seven ten raise to minus ten. Okay, next question है the energy required by an electron to jump the forbidden gap in silicon at the room temperature is. ये फिक्स वैल्यू है, किताब का डायरेक्ट है, एमसीक्यू आ जाएगा 1.1 ईवी, रट लीजिए, अब याद रख लीजिए। In an N type semiconductor the donor energy level, कुछ याद आ रहा है बच्चा? सी के बाद डी आता है, कंडक्शन बैंड के ठीक नीचे होता है, तो कंडक्शन बैंड के ठीक नीचे होगा बच्चा, मतलब it is related to the conduction band, not in the conduction band, just below the conduction band, ये होगा, ये गलत होगा, just below the conduction band आएगा। चलिए बच्चा नेक्स्ट क्वेश्चन है at equilibrium in a PN junction diode the net current is. देखिए इक्विलिब्रियम में क्या होता है ना, डिफ्यूजन करंट और ड्रिफ्ट करंट दोनों अपोजिट डायरेक्शन में होती है, थियरी में मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है, राइट। तो दोनों अपोजिट डायरेक्शन में होते हैं, इसलिए नेट करंट आपका जीरो होता है। तो करंट आंसर, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, zero as no charge carriers crosses the junction, गलत है। Zero as diffusion and drift current are equal in opposite direction. तो आप ऑप्शन को बहुत ध्यान से याद रखेंगे बच्चा, ठीक है। A heavily heavy particle initially at rest splits spontaneously, spontaneously into two particles of masses M1 and M2. आपकी मनोदशा बहुत तकलीफ वाली बच्चा है, कैन अंडरस्टैंड। एग्जाम नज़दीक आता है तो बच्चे बहुत पैनिक हो जाते हैं, बट पैनिक मत हो यार, ये ज़िंदगी थोड़ी डिसाइड करेगा। आराम से जितना याद कर सकते हो, जितना रट सकते हो रट लो, जाकर लिख करके आना, छोड़ना मत बस, सच्ची बता रहे, छोड़ना मत, छोड़ोगे तो फेल हो जाते हैं लोग। फेल होने से बचना है ना तो लिख करके आइए पेपर, जो आपको आता है उस चीज से रिलेटेड लिख के आओ। तो M1 M2 जो मासेस है having non zero velocities, the ratio of de Broglie wavelength associated with the particle is. यहाँ कहता है बच्चा दो पार्टिकल्स में ऐसे जाते हैं तो अगर सडनली वो फूटता है तो M1 V1 momentum ऐसे ही हो जाता है ना, M1 V1 conservation of momentum is equal to M2 V2, ये हो गया। अब de Broglie wavelength lambda is equal to H upon P होता है, तो दोनों का सेम हो गया तो ये आपका एक ही हो जाएगा, करेक्ट, क्योंकि मोमेंटम सेम हो गया ना, M1 V1 equals to M2 V2। दरवाजा बंद कर दो यार ये वाला। चलिए अगला सवाल, अब हम करेंगे असर्शन रीजन। फटाफट आइए बच्चा इसको देखते हैं। देखो असर्शन रीजन इसी तरीके का सवाल होता है, आपको क्या बच्चा कॉन्सेप्ट को याद रखना है। अब आप हमने कितना असर्शन रीजन किया है, 16-17 मतलब कर ही डाले हैं, इसको तो एटलीस्ट रट के ही जाइए। इतना भी अगर आप करके जाइएगा ना फंसेगा, हम बता रहे हैं ब्रह्मास्त्र से बहुत सारा सवाल फंसता है। The force of repulsion between atomic nucleus and alpha particle varies with distance according to the inverse square law, सही है। उसके प्रोटॉन प्रोटॉन के बीच में जो फोर्स लगता है कुलम्बियन फोर्स, वो तो K Q one Q two upon R square होता है, तो असर्शन सही बैठ गया। रुदरफोर्ड डिड अल्फा पार्टिकल, ये भी सही है, बट ससुरा इसका इससे क्या लेना देना है जी। तो आंसर जो है दोनों सही तो है, लेकिन बी ऑप्शन करेक्ट है, करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है। अगला पढ़ते हैं, आप भी पढ़िए। In process of photo electric emission all emitted, इसका आंसर लिखते जाइए, प्रीमियर चल रहा है वीडियो, लिखते जाइए बच्चा। In process of photo electric emission all emitted electrons do not have same kinetic energy, सही बात है। जितने भी इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकलते हैं मेटल प्लेट में से, उन सबकी एनर्जी सेम नहीं होती है, ये मतलब सही स्टेटमेंट है। If radiation falling on photosensitive surface of the metal consist of a different wavelength, the energy acquired by electrons absorbing photons of different wavelengths shall be different. सही है, हर एक इलेक्ट्रॉन जो मेटल प्लेट में से निकलने वाला था वो उसकी एनर्जी भी डिफरेंट होती है और उससे रिलेटेड वेवलेंथ भी डिफरेंट होता है, बिल्कुल सही है। लेकिन इससे इसका क्या लेना देना है, दोनों स्टेटमेंट अपने आप में सही है, but they are not relating each other. Like, uh, reason उसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन में बैठ ही नहीं रहा है। तो आंसर आ जाएगा both A and R true, but that is not correct explanation. A pure semiconductor has negative temperature coefficient of resistance. जो प्योर सेमीकंडक्टर होता है उसमें टेम्परेचर कोएफिशिएंट नेगेटिव होता है, और रीजन है in a semiconductor on raising the temperature more charge carriers are released, conductors conductance increases and resistance decreases. चलिए बच्चा दीजिए इसका आंसर। करंट इलेक्ट्रिसिटी वाले चैप्टर में भी था कि जो सेमीकंडक्टर होता है उसका नेगेटिव होता है, करेक्ट। और इसी की वजह से क्या होता है कि जब आप कोवेलेंट बॉन्ड पढ़े होंगे, अभी हमने हमारे सेमीकंडक्टर में सबसे बेहतरीन लेक्चर्स पूरे यूट्यूब पर कहीं पर होगा बच्चा। अब हम क्लेम नहीं कर रहे हैं, सालों का विद्यार्थियों का अनुभव बता रहे हैं। बच्चे इंजीनियरिंग में जाते हैं, बीएससी में जाते हैं तो भी बाबा एसएसपी के सेमीकंडक्टर को तो देखते ही है। तो टेम्परेचर मिला, टूटा, बॉन्ड्स टूटे, बॉन्ड्स टूटने पर इलेक्ट्रॉन्स मिले, इलेक्ट्रॉन्स ज़्यादा से ज़्यादा चार्ज कैरियर्स हैं, तो ऑब्वियस सी बात है कि इसका जो रेजिस्टेंस होगा वो कम हो जाएगा, इसलिए नेगेटिव रहता है और ये करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है, इसलिए आपका option number A is the right answer. ठीक है बच्चा, चलिए आइए आगे देखते हैं। The photon behaves like a particle, it's true. If E and P are energy of momentum of the photon then P is equal to E divided by C. Correct answer है और ये इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है। अब सेक्शन बी में हम देखेंगे बच्चा पाँच सवाल, दो मार्क्स के प्रत्येक सवाल होंगे। चैप्टर नंबर, भैया हमारा दरवाजा बंद कर दीजिए शुक्ला जी। हम्म, पाँच सवाल बच्चा और प्रत्येक सवाल का जो कीमत है वो दो मार्क्स का है। देखिए ये सारे सवाल आपको उठाए गए हैं सीबीएसई के। बहुत सारे विद्यार्थी बोल रहे थे पीवाईक्यूज करवा दो, पीवाईक्यूज, तो पीवाईक्यूज ही है एक तरह से। सवाल है photon and a proton have the same de Broglie wavelength. तो प्रोटॉन है, एक फोटोन है और एक बच्चा प्रोटॉन है, ध्यान से देखिएगा, ठीक है, दोनों का डी ब्रोगली वेवलेंथ सेम है, the same de Broglie wavelength x. Okay, prove that the energy of the photon is this times the kinetic energy of the proton. अब पहले हम एनर्जी ऑफ फोटोन की बात कर लेते हैं। तो एनर्जी ऑफ फोटोन तो एच एफ होता है, यानी कि एच सी अपॉन लैम्डा होता है। अब काइनेटिक एनर्जी ऑफ प्रोटॉन बात करें तो पी स्क्वायर अपॉन में टू एम, जहां पर पी आपका मोमेंटम होता है। मोमेंटम का रिलेशन डी ब्रोगली वेवलेंथ के साथ क्या है, तो lambda is equal to H upon M into V, यानी कि पी। तो पी बराबर में आपका हुआ एच अपॉन में लैम्डा, हम यहाँ रख देते हैं। तो पी स्क्वायर बराबर हो गया बच्चा एच का स्क्वायर अपॉन लैम्डा का square and then two and then M. Correct बात है ये, ठीक है। अब दोनों को हम डिवाइड कर लेते हैं, इक्वेशन वन और टू को डिवाइड कर लेते हैं। सीबीएसई बोर्ड का ही ये क्वेश्चन है। तो ई अपॉन के यानी कि एच सी अपॉन में लैम्डा इंटू नीचे वाला स्टेप ऊपर चला जाएगा, it is two M lambda का स्क्वायर अपॉन में एच का स्क्वायर। देखिए क्या कैंसिल हो रहा है बाबू, तो यहाँ से कैंसिल हुआ आपका एच से एच मर गया, एक स्क्वायर चला गया, लैम्डा से ये भी मर गया, तो आ तो गया, तो ये आ गया two M lambda C divided by H and here we have E upon में के, यानी आपका आंसर क्या हो गया कि भाई जो हमारी एनर्जी है, एनर्जी ऑफ द फोटोन है, वो two M lambda C by H times of kinetic energy है। Hence proved. ये दो मार्क्स का सीबीएसई का ही सवाल है इसी चैप्टर का।
It's, it is not available in your text book, but ऐसे सवाल आते हैं। था ये पूरा कॉन्सेप्ट पर ही, कुछ नहीं है, फॉर्मूला है, अब उसको गेम खेला गया। अब जैसे मान लो ये ऐसा पेपर में आया, अब भाई वो विद्यार्थी जो लास्ट लास्ट में पढ़ रहा है उसको कहाँ से पता चलेगा, रेशियो लेने में भी हमको पता है ना दिक्कत हो जाता है। तो आप महाराज कम से कम इतना तो लिख के आइएगा ना मालिक, इतना तो करिएगा ना कि फॉर्मूला लिख दीजिएगा, इतना भी लिख दीजिएगा ना, एग्जामिनरवा को झक मार के मार्क्स देना पड़ेगा। बुझाया? हाँ, तो छोड़ के मत आइए, बस हम इतना कहना चाहते हैं, छोड़ेंगे तब दिक्कत बढ़ेगा, छोड़िएगा नहीं। बुझा गया ना मालिक? ठीक है, चलिए आइए देखिए। The wavelength of light from the spectral emission line of sodium is 589 nanometer. Wavelength हमें दे रखा है। Find the kinetic energy at which the electron would have the same de Broglie wavelength. ठीक है, आ जाओ बच्चा, तो देखो इसे कैसे सॉल्व करेंगे। तो हमारे पास में क्वेश्चन में क्या दे रखा है, वेवलेंथ दे रखा है। अब काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला लगा दीजिए, half m v square, m is the mass of electron, we have de Broglie wavelength, lambda is equal to h upon m v. तो यहाँ से वी निकल गया एच अपॉन एम लैम्डा, यहाँ पटक दो बिकॉज हमें काइनेटिक एनर्जी तो पूछा था भाई साहब। रखा इसके अंदर एच की वैल्यू, वेवलेंथ की वैल्यू, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन की वैल्यू, सॉल्यूशन किया तो ये आंसर जूल में आया। लेकिन अगर जूल से हमें ईवी पर जाना है तो इसी को 6.9 point nine into ten power twenty five को ही 1.6 point six into ten raise to minus nineteen से डिवाइड कर दीजिए। आंसर आपका माइक्रो में आ रहा है तो उसको लाने के लिए क्या करेंगे, टेन पावर माइनस सिक्स, ध्यान से देखिए, एंड टेन पावर माइनस सिक्स से डिवाइड कर देना, तो ये आपका बन गया माइक्रो इलेक्ट्रॉन वोल्टेज। अब बाकी बचे हुए चीज़ों को कैलकुलेट कर लीजिए, तो एग्जैक्टली इतना ही आएगा। छोड़ो मत बच्चा, सेशन रिकॉर्डिंग है, प्रीमियर चल रहा है इस वक्त, आंसर कमेंट में जरूर देना after the end of the class. आप करोगे तो मुझे लगेगा कि हाँ मेरे बच्चा पार्टी कर रहे हैं, अदरवाइज हमारी मेहनत कराने का क्या मतलब निकलेगा। बीमार थे तो भी आप लोगों के लिए पूरा करवाए हैं बाबू, समझ गए ना, इतना करके जा रहे हैं तो दुनिया की कोई ताकत आपको फेल नहीं कर सकती। चलिए अब देखिए अगला प्रश्न, Draw graph showing variation of photoelectric current with applied voltage for two incident radiation of equal frequency and the different intensities. ये आपके टेक्स्ट बुक का ही ग्राफ है, पढ़िए क्या लिखा है। इक्वल फ्रीक्वेंसीज, फ्रीक्वेंसीज इक्वल है with applied voltage, draw the graph showing variation of photoelectric current. तो ये आपका फोटो इलेक्ट्रिक करंट था, ये आपका स्टॉपिंग पोटेंशियल रहता था, यहाँ पर आपका नेगेटिव साइड और इस तरफ आपका positive side. Applied voltage for the two incident radiation of equal frequency, frequency equal है एंड डिफरेंट इंटेंसिटीज, तो डिफरेंट इंटेंसिटी है तो फोटो इलेक्ट्रिक करंट अलग अलग होगा, पोटेंशियल आपका एक हो गया, इंटेंसिटी अलग अलग हो गई, ये आई वन ये आई टू, यहाँ फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी सेम है तो उसका स्टॉपिंग पोटेंशियल भी सेम हो जाएगा। यही तो ग्राफ है, इसी का दो मार्क्स मिल गया भाई साहब।
इसी का दो मार्क्स मिल गया। अच्छा, जिस बच्चे ने थ्योरी अच्छे से पढ़ी है ले गया भाई सब दो मार्क्स, बुझाया? ठीक है। अगला प्रश्न, using the Rutherford model of the atom derive the expression. बहुत इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है, हमने डेरिवेशन आज के लेक्चर में ही सीखा है, तो ये आप लोगों के लिए अब होमवर्क क्या दे बच्चा, एग्जाम के दो तीन दिन पहले ही ये सेशन आप देख रहे हो, सुबह में ही ये करवाए हैं। देखो अभी आपको दिखाएंगे, तीन मार्क्स में भी आएगा, रेडियस, एनर्जी, ठीक है। ये डेरिवेशन इस चैप्टर के कौन से मॉडर्न physics के, खास करके एटम के सबसे इंपॉर्टेंट डेरिवेशन में से एक है, इनको जरूर करके जाए, देख लीजिए 2014 में दो मार्क्स का पूछा भी गया है। आओ आगे बढ़ते हैं। And hydrogen atom in the, जहां पर न्यूमेरिकली क्वेश्चंस होंगे वो मैं सॉल्व कराऊंगा। सवाल है the hydrogen atom in the ground state is excited by an electron beam 12.5 eV energy, find out the maximum number of photon. तो 12.5 है, इसका मतलब ये कहाँ लाई कर रहा है, that we have to analyse first of all. Minus thirteen point six, minus में 1.51, नहीं इसके बाद क्या था, माइनस में 3.4 and it minus 1.51 and 0.85। Now 12.5 is the difference of this and this, मतलब इलेक्ट्रॉन यहाँ पर है। अब इसके पास चांसेस है, ये n बराबर तीन में है तो कितने नंबर ऑफ फोटॉन्स छोड़ेगा, तो एक बार नीचे आएगा तो एक, फिर यहाँ से यहाँ आ जाएगा तो दो, या तो डायरेक्टली ऐसे आ सकता है, यही पॉसिबिलिटी होती है ना। इसका एक formula होता है n n minus one by two, ये डायरेक्ट याद कर लीजिए। नंबर ऑफ फोटोन निकालने का तरीका है बच्चा कि वो जिस भी ऑर्बिट में होता है वहां से जब वो नीचे जाता है तो कितने फोटोन छोड़ेगा। Here is the trick, if n is three, three minus one that is two divided by two, कटा तो आंसर कितना आ गया तीन, तो तीन फोटोन वो छोड़ेगा। 2019 में दो मार्क्स का ये सवाल था। और देखिए अब हम करते हैं कि इन चैप्टर से तीन मार्क्स के सवाल कैसे होते हैं। आइए बच्चों, using photon picture of light, कुछ ऐसी थ्योरी है जो बड़ी इंटरेस्टिंग है, जो बच्चा ये देख रहा है वो पछताएगा नहीं, पेपर में ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे, याद रखना। ये जो देख रहे हैं सेशन और जो भटक रहे हैं उनसे मैं क्या कहूँ बाबू, भटकिए मत, भीड़ का हिस्सा मत बनिए। भीड़ जहाँ रहती है लोग एक्साइटेड होके जाते तो हैं बाबू, लेकिन सच्चाई कुछ और होती है, है ना। So using photon picture of light show how Einstein's photoelectric equation can be established. Write the two features of the photoelectric effect which cannot be explained by the wave theory. करा चुका हूँ मॉर्निंग की थियरी के क्लास में। हमको अल्बर्ट आइंस्टाइन वाले में क्या लिखना होता है कि the incident energy is greater than, it should be greater than the work function, so that the energy gets divided into two part. Some part of the energy will be converted into the kinetic energy while the some part will be converted into the work, work function. Formula बना दो, half mv square maximum is equal to EV, sorry HF minus HF naught बन गया। फिर इसमें कुछ ग्राफ भी बोल रहा है, राइट द टू फीचर्स। इसके दो फीचर्स क्या बताओगे? Photo electric effect which can not be explain by the wave theory. ये बहुत अच्छे से दबंग के क्लास में मैंने बताया था। हाँ, ये हमारे रिवीजन ब्रह्मास्त्र में मैंने नहीं बताया है बिकॉज वो रिवीजन क्लास है, ध्यान से सुन लीजिए। जब लाइट को एज अ वेव माना जाता है ना, तो बहुत सारी चीजें नहीं समझाई जा सकी थी इन द फोटो इलेक्ट्रिक वाला कहानी। जैसे according to the wave theory, जैसे ही लाइट यहाँ पर गिरी, इंटेंसिटी जितना ज्यादा होगा, यहाँ से बाहर निकलते इलेक्ट्रॉन की एनर्जी ज्यादा होगी। ये गलत है, क्योंकि हमने फोटो इलेक्ट्रिक में ये पढ़ा था कि इंटेंसिटी से एनर्जी का कोई लेना देना नहीं था, एनर्जी का लेना देना था लाइट की फ्रीक्वेंसी से। ये वेव थियरी नहीं समझा पाया भाई। वेव थियरी का ही कहना था कि जितनी इंटेंसिटी बढ़ाओगे बाहर निकलते इलेक्ट्रॉन्स की एनर्जी भी बहुत ज्यादा होगी। तो एक तो ऐसे याद हो गया, अभी याद हुआ ना कि क्यों वेव थियरी नहीं समझा सका, तो ये पहला कारण है। दूसरा, according to the wave theory बच्चा, जैसे ही ये गिरता है, जैसे ही ये गिरता है तो इलेक्ट्रॉन टाइम लेता है पूरी एनर्जी को एब्जॉर्ब करने में। ये तो वो बात हो गया कि आपने बिजली चलाना चाहा, पंखा चलाना चाहा, बटन चापे, फिर पंखवा कह रहा है रुको हम पे से इलेक्ट्रॉन जाने दो, फिर हम चलेंगे ऐसे ऐसे। It's not possible. The moment you turn on the switch what happens, fan चलने लग जाता है। वही प्रोसेस फोटो इलेक्ट्रिक में होता है। अगर थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से ऊपर की फ्रीक्वेंसी आप गिराते हैं सरफेस पे, इंस्टेंटली फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट होने लग जाता है। लेकिन वेव थियरी ऐसा नहीं समझा सका। वेव थियरी ने बोला कि पहले गिरेगा फिर इलेक्ट्रॉन उसको एब्जॉर्ब करेंगे। आई बात समझ में? दिल से अगर आपने हमको अभी सुना है तो आपके दिमागवा में एकदम घुस जाएगा और कभी गलत नहीं होगा। ये दो तीन पॉइंट्स आप जरूर याद रखें बच्चों। यहाँ लिखा भी हुआ है, इसको रीड कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर लिखा हुआ है, ये हम TELEGRAM में डाल देंगे। अगला, explain giving reason for the following. अब देखो ऐसे भी क्वेश्चन आ सकते हैं, तीन मार्क्स में है, एक एक को एक्सप्लेन करना है। Photo electric current in a photo cell increases with the increase in the intensity of the incident radiation. तो फोटो इलेक्ट्रिक करंट हम यहाँ लिखेंगे कि जो हमारा फोटो इलेक्ट्रिक करंट होता है बच्चा, देखो सिंपल, फोटो इलेक्ट्रिक करंट जो होता है डिपेंड होता है directly proportional to number of photons होता है। More number of intensity, that means more number of electrons will come out because it is directly proportional to the number of photons, सीधा सीधा। फिर B, the stopping potential varies linearly with the frequency of the incident radiation for a given photosensitive surface with the slope remaining the same for the different surface. फिर से पढ़ लीजिए, स्टॉपिंग पोटेंशियल ध्यान से देखो, varies linearly with the frequency of the incident radiation, यानी कि ये जो गिर रहा है लाइट ऊपर से, तो जो बाहर निकलते इलेक्ट्रॉन का स्टॉपिंग पोटेंशियल है वो लीनियरली वेरी कर रहा है, remaining the same for the different surface. अब आप यहाँ क्या लिखेंगे कि हमारा जो फॉर्मूला है अल्बर्ट आइंस्टाइन का, एच एफ बराबर में, sorry, half M V square maximum, जिसे हम ई वी नॉट कह रहे हैं, is equal to H F minus phi naught. इसका ग्राफ कैसा था भाई? ऐसा ही तो ग्राफ था, तो लीनियरली हुआ कि नहीं? मतलब कि line, straight line graph linearly होता है। तो बस आप बोल देंगे कि वी नॉट यहाँ पर this equation is related to Y बराबर एम एक्स प्लस सी, तो उसी के अकॉर्डिंग ये जो है इंक्रीज होता है। बाकी और एकदम करेक्ट वे में कैसे लिखना है तो आप इसको एक बार रीड कर लीजिएगा। चलो सी देखते हैं। Maximum kinetic energy of the photoelectrons is independent of the intensity of incident radiation. Maximum kinetic energy ये इंसिडेंट जो इंटेंसिटी है उस पर डिपेंड नहीं करता है। इलेक्ट्रॉन फोटोसेंसिटिव प्लेट से जब बाहर निकलता है उसकी कितनी एनर्जी है that depends on the frequency. तो आपको क्या लिखना है कि yes it never depends on intensity because energy पे वो डिपेंड करता है। According to the formula E is equal to HF, more frequency will come out only when the more energetic light is striking on the surface. E बराबर HF है ना, तो फ्रीक्वेंसी किस पे डिपेंड कर रही है? एनर्जी पे, ना कि इंटेंसिटी पे। गॉट द पॉइंट? ये पॉइंट्स आपको याद रखने हैं, ये चैप्टर में घुमा करके पूछा जाता है। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। Sketch the graph showing variation of stopping potential with frequency. तो आपके टेक्स्ट बुक का ही ग्राफ है बच्चा, ये हमने क्लास में भी कई बार आपको कराया है इस तरीके का ग्राफ, राइट। ये आप यहाँ लिख देंगे कि करंट है और ये आपका स्टॉपिंग पोटेंशियल है। In which case is the stopping potential more and why? B वाले, ए वाले में कि बी वाले में बताओ। In which case the stopping potential is ज़्यादा एंड क्यों? देखो साफ साफ दिख रहा है कि इसकी जो फ्रीक्वेंसी है, इसके लिए जो आपका थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी इतना है ए के लिए, लेकिन बी के लिए थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी इतना ज़्यादा है। तो अगर बी के लिए हमारा थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी ही ज़्यादा है तो ऑब्वियस सी बात है उसकी स्टॉपिंग पोटेंशियल भी ज़्यादा होगी यार। आई बात समझ में? क्योंकि अगर इसकी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है तो ऊपर से लाइट भी ज़्यादा गिराई जाएगी उसको बाहर निकालने के लिए, इसलिए बी का ज़्यादा होगा। क्योंकि आप बोल देंगे कि बी का स्टॉपिंग पोटेंशियल, बी का, बी का क्या ज़्यादा है, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है from the graph. Albert Einstein वाले में जो हम लोगों ने पढ़ा था ये वही वाली कहानी है कि अल्बर्ट आइंस्टाइन के अकॉर्डिंग जितना हमको रिक्वायरमेंट होता है हम वर्क फंक्शन से ज़्यादा देते हैं, ठीक, ये हो गया। Okay, second, does the slope of the graph depends on the nature of the material used? नहीं, ये स्लोप जो होता है ये इस बात पर डिपेंड ही नहीं करता। स्लोप तो यार कांस्टेंट है, एच अपॉन ई, जो हम फॉर्मूला लिखे हैं E V naught is equal to H F minus phi naught, so V naught is equal to H F upon में ई माइनस में फाई नॉट अपॉन में ई। तो ये तो आपका स्लोप है, ये तो डिपेंड ही नहीं करता, एच कांस्टेंट ई कांस्टेंट, तो उसको मटेरियल से भजिया कुछ फर्क पड़ता है, वो तो कांस्टेंट का कांस्टेंट ही रहेगा। क्लियर? ओके, चलिए अब मैंने जो भी बोला है वो ये आप रीड करिएगा TELEGRAM से नोट्स डाउनलोड करके, ठीक है। अगला सवाल, write the important properties of photon which are used to establish. Those who have watched my दबंग सीरीज, पूरा किताब का एनसीईआरटी लाइन बाय लाइन करा, उसमें पूरा एक्सप्लेन किया, बट यहाँ बता देता हूँ। फोटोन की कुछ प्रॉपर्टीज, जैसे पहले मैंने बताया कि वेव थियरी कैसे फ्लॉप हुआ था, ऐसे फोटोन के बारे में याद रख लीजिएगा। Photon behaves like a particle, particle की तरह बिहेव करता है, उसकी एनर्जी एच एफ होती है, एच सी बाई लैम्डा होता है, और उसका मास जो होता है ई बराबर एम सी स्क्वायर के अकॉर्डिंग एम बराबर ई बाई सी स्क्वायर होता है। एटलीस्ट दो पॉइंट तो याद ही रख लो। पार्टिकल होता है, एनर्जी एच एफ होती है, mass energy by C square होता है। क्लियर? ठीक है। Use this equation to explain the concept threshold frequency, मतलब कि अल्बर्ट आइंस्टाइन का इक्वेशन यूज करके threshold frequency and stopping potential बताना है। कितना सिंपल है ये, तीन मार्क्स में पूछा है, थियरी है। स्टॉपिंग पोटेंशियल क्या है? Stopping potential is that potential which is required to stop the electron, या दिस इज दैट पोटेंशियल, हम ऐसा कह सकते हैं this is that negative potential when the PEC becomes zero. पूरा फुल फॉर्म लिखिएगा, पीईसी मत लिखना। फोटो इलेक्ट्रिक करंट जब शून्य होता है, जीरो हो जाता है, उस परिस्थिति में, उस कंडीशन में जो हमारा नेगेटिव पोटेंशियल है उसी को हम स्टॉपिंग पोटेंशियल कहते हैं। एंड थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी क्या है? It is the minimum frequency required to make the electrons free from the metal. Metal में से इलेक्ट्रॉन्स को बाहर निकालने के लिए ये कम से कम वाली फ्रीक्वेंसी है। इससे ज्यादा फ्रीक्वेंसी दीजिएगा तो निकलेगा, लेकिन कम दीजिएगा तो निकलने वाला नहीं है। क्लियर ना? दैट्स इट। चलो बच्चा, ये पूरा जो मैंने बोला लिखा हुआ है। देखिए फिर से ग्राफ वाला क्वेश्चन आया है, ये वही सेम है, इसको इसलिए ऐड ऑन किया ताकि आपको पता चले कि इस चैप्टर से बार-बार ऐसे ही क्वेश्चन पूछे गए। Draw the plot of alpha particles, ये आपका एटम में से तीन मार्क्स का क्वेश्चन पूछा गया। इसकी पूरी कहानी हम पढ़ाए हैं, कैसे, uh, most of the part atom empty होता है, फिर इसका ग्राफ, तो ये आपको ग्राफ बनाना पड़ेगा, है ना। ये भी क्लास में करवाया था आपको, सुबह की क्लास में ही करवाया है कि जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाते हैं हमारा स्कैटर्ड नंबर कम होते जाता है। और ये आपका इम्पैक्ट पैरामीटर है। What is the impact parameter? Impact parameter का मतलब होता है it is the perpendicular distance between the velocity vectors. ये वेलोसिटी वेक्टर्स है के बीच का परपेंडिकुलर डिस्टेंस। अब देखो, ये आपका न्यूक्लियस है, ये आपका अल्फा पार्टिकल है, जाहिर सी बात है ये सामने जा रहा है तो ये बेचारा बैंड हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये भी प्लस है और ये भी प्लस है। लेकिन इस न्यूक्लियस का कुछ ही इंपैक्ट होगा, इसका डिस्टेंस मतलब इसका पावर सर्टेन जगह तक ही है, बस इतना ही है, ये छोटा होता है, शॉर्ट रेंज होता है। तो अगर मैं यहाँ से इसको भेजूँ तो देखो ये सीधा सीधा चला गया, इस पर कोई फर्क नहीं पड़ा, और ऊपर भेज दूँ इसको कोई फर्क नहीं पड़ा। तो इसका मतलब ये है कि अगर हमारा इम्पैक्ट पैरामीटर ज़्यादा होता है, if our impact parameter is ज़्यादा, इसका मतलब ये है कि पार्टिकल चला जाएगा सीधा सा, डेविएट नहीं होगा। लेकिन अगर अल्फा पार्टिकल सामने ही है तो वो डेविएट हो जाएगा, ठीक। चलो, स्टेट द बोहर्स पोस्टुलेट नहीं बताऊंगा बच्चा, सुबह में ही करवाया, आपको सिर्फ बता रहा हूँ कि कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, थियोरी है, ठीक है। चलिए पूरा डेरिवेशन एकदम अच्छे से चाट के जाइए, एटम से कम से कम ये टॉपिक तो करके ही जाना, बाद में मत पछताना कि बाबा ने नहीं बताया था। बोहर्स पोस्टुलेट, फ्रीक्वेंसीज, एनर्जीज सब कुछ आपके सामने ही है, ठीक, ओके। चलिए अब एक हम सवाल लेते हैं केस स्टडी। तो केस स्टडी तो आप पढ़िए पहले, आपको थियोरी नहीं आती तो पहले पढ़ लीजिएगा केस स्टडी, उसके बाद इसका आंसर देते हैं। In an insulator energy band gap is, energy band gap जो होता है इंसुलेटर में तीन ईवी से ज़्यादा होता है। इंसुलेटर जिसके अंदर करंट कैपेसिटी है ही नहीं तो वो तीन ईवी से ऑब्वियसली ज़्यादा होगा। Second, in a semiconductor separation between conduction and valence band is, तो separation between the valence band और कंडक्शन बैंड के बीच में क्या होगा, सेमीकंडक्टर है ये। सेमीकंडक्टर है, कंडक्टर से थोड़ा ज़्यादा होता है और इंसुलेटर से कम होता है। इसका आंसर है बच्चा वन ईबी, याद भी रख लीजिएगा, टेक्स्ट बुक की डायरेक्ट लाइन है ये। Based on the band theory of conductor, insulator, semiconductor forbidden gap is smallest in, किसमें सबसे कम होता है, तो कंडक्टर के अंदर सबसे कम होता है। Carbon, silicon and germanium have four valence electrons each. At room temperature, which one of the following statement is most appropriate? इसमें से क्या सबसे सही है? The number of free electrons for conduction is significant only in silicon, germanium but small in carbon, क्योंकि कार्बन का क्या ज़्यादा होता है, कार्बन का ना ये फॉरबिडन गैप बहुत ज़्यादा होता है, इसीलिए सिलिकॉन और जर्मेनियम में स्मॉल रहता है। फिर solid having highest energy level partially filled with electrons are, solids having highest energy level partially filled with electrons are. आइए क्या आंसर है इसका, क्या आंसर है इसका, फिर से पढ़ लो, जब आपको लगे कि किसी में आप श्योर नहीं तो एक बार फिर से पढ़ लो। सॉलिड हैविंग, अरे भैया तुम कहाँ चल रहे हो, solid having highest energy level partially filled with electrons are, तो वो कंडक्टर ही होता है बच्चा जो पार्शियली फील्ड होता है, ठीक, ओके। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए पांच मार्क्स का सवाल इन चैप्टर में से कैसा हो सकता है और उन्हें हमें कैसे दागना है, कैसे सोल्व करना है, कैसे लिखना है। ये इस चैप्टर से पांच मार्क्स का एक थियोरी आपका पक्का होगा बच्चा, जो इसी तरह का सवाल होगा, 2023 में पूछा गया है, देख लीजिए। Germanium crystal is doped with antimony, बताइए मुझे, आप मैं नहीं बताऊंगा एंटीमनी क्या है, एंटीमनी पेंटावेलेंट है कि ट्राईवेलेंट है, पहले ये पता कर लो। अच्छा, with the help of energy band diagram, जब आपको पता चल जाए, आप पता करो, ये आपको पता होना चाहिए, पढ़ा चुका हूं मैं। एंटीमनी अगर ट्राईवैलेंट है तो वो P के पास होगा, मतलब कि सॉरी वैलेंस बैंड के नज़दीक होगा, और अगर ये पेंटावैलेंट है तो कंडक्शन बैंड के नज़दीक होगा। चलिए इसे अभी अभी गूगल पे सर्च मारोगे नहीं, बाबा एसएसपी के लेक्चर से पढ़ लो। सेमीकंडक्टर दबंग बैच वाला अभी आपको बताया था मैंने सुबह के क्लास में ही, जरूर करके जाओ। मात्र एक घंटे की क्लास है बच्चा, और पूरी थ्योरी है, पूरा किताब है, आराम से आप सात मार्क्स तो यहीं से लेकर के आ जाओगे, ये मेरी गारंटी है, मेरी गारंटी है। पढ़ के जाइए जैसे मैंने पढ़ाया है।
Briefly explain the two process involved in the formation of PN junction diode. एक तो होता है डिफ्यूजन प्रोसेस और दूसरा होता है पोटेंशियल बैरियर की कहानी। एंड तीसरा, what will be the effect forward biasing and reverse biasing be on the width of depletion layer. Come on बच्चों, फॉरवर्ड बाइसिंग में डेप्लेशन लेयर छोटा हो जाता है एंड रिवर्स बाइसिंग में डेप्लेशन लेयर बड़ा हो जाता है, so that electrons can not easily cross the junction from N to P. But in the case of forward biasing, it becomes shorter so that electron easily crosses the junction and easily they can make a current. Got the point? चलो बच्चा, ऑल राइट, अगला सवाल है name the two important process involved in the formation of PN junction diode. ये हमने बता ही दिया। ऐसा क्वेश्चन एक बार और आया है, draw the input and output waveforms. किसका? रेक्टिफायर का बच्चा। तो रेक्टिफायर के आप वेवफॉर्म्स जो क्लास में मैंने करवाया है लेक्चर में वो जरूर देख के जाएं। या आपका इनपुट वेवफॉर्म अगर है तो हाफ वेव में सिर्फ आपको यही बनाना होता है, और अगर यही फुल वेव होगा भाई तो फुल वेव में बच्चा नीचे वाला भी आ जाता है। पढ़ लो बच्चा, लेक्चर एक बार देख लो ना, आप भटक रहे हो इससे अच्छा देखो लाइव क्लासेस में तीन तीन चार चार घंटे में एक चैप्टर खत्म कराने का क्या उद्देश्य है, कुछ नहीं है। मैंने रिकॉर्डिंग एकदम टू द पॉइंट बात किया है, पूरा टेक्स्ट बुक एक घंटे सात मिनट के अंदर है। बेस्ट लेक्चर है, आपको लगेगा यार इंसान पहले क्यों नहीं मिला। Just watch my lecture of semiconductor, आपको पूरा सेमीकंडक्टर फर्स्ट टाइम पे भी रीड कर रहे हो ना, सब याद हो जाएगा। ओनली वन आवर सेवन मार्क्स पक्का। चलिए ठीक है, हाँ, why is the wave theory of electromagnetic radiation not able to explain photoelectric effect, how does photon pictures resolves this problem. तो मैंने इसके तीन पॉइंट्स आपको आज के क्लास में ही बताए कि इंसिडेंट लाइट आता है, आ, वो कहता है कि इंसिडेंट ज़्यादा है तो बाहर निकलते इलेक्ट्रॉन्स की एनर्जी भी ज़्यादा होगी, विच इज़ नॉट पॉसिबल। अब अब हमारा फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कहता है कि यार इंटेंसिटी पे तो डिपेंड नहीं करता, ये तो फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करता है। सेकंड, जैसे ही लाइट गिरती है इलेक्ट्रॉन टाइम लेता है बाहर निकलने के लिए, बट ये तो इंस्टेंटेनियस प्रोसेस है। तो ऐसे दो तीन पॉइंट्स बच्चा हमने यहाँ लिख दिए हैं, आपको एक बार गो थ्रू करना है। इसको देख के डरो मत, ये आपके नोट्स में जो मैंने समझाया है, एक्सप्लेन किया गया, आपको तीन पॉइंट्स खाली लिखने हैं, ठीक है। चलो दैट्स इट। सो एक एक करके जितने भी चैप्टर्स हैं उन तमाम चैप्टर्स को ब्रह्मास्त्र में कराया जा चुका है, और ब्रह्मास्त्र ही एकमात्र सहारा है बच्चा, ठीक है। ब्रह्मास्त्र के क्वेश्चंस करके जाइए और ब्रह्मास्त्र का कॉन्सेप्ट वाला वीडियो देख करके जाइए, आपकी पूरी physics की बैंड बच जाएगी। भौतिक विज्ञान भी नतमस्तक हो जाएगा ब्रह्मास्त्र ऑफ बाबा एसएसपी के सामने।
ठीक, चलिए बच्चों, प्यारे से कमेंट का उम्मीद करूंगा एंड घबराओ मत यार, ऑल द बेस्ट, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है, एवरीथिंग इज नॉर्मल, सब कुछ बढ़िया है, कोई बच्चा फेल नहीं होगा, सब अच्छा है बाबू। भगवान से प्रार्थना करेंगे, ऊपर वाले से दुआ करेंगे कि मेरे हर एक बच्चा पार्टी, मेरा हर एक लाल बाल गोपाल अच्छा करे, आराम से पास हो जाए। और गंदगी बिल्कुल थॉट में नहीं, बिल्कुल गंदगी नहीं आनी चाहिए कि मैं फेल हो गया, सुसाइड कर लूँ, ये वो कुछ, ये बकैती है, ये सब, ये सब बेकार लोग सोचते हैं बच्चा। और ये ज़िंदगी मतलब ये इतना बड़ा नहीं है कि तुम्हारी ज़िंदगी डिसाइड करेगा एग्ज़ाम, ठीक है। हाँ, तो आप इससे बहुत सारी चीज़ें हैं। मम्मी पापा का चेहरा याद करना जब ऐसे थॉट आए तो उनसे बात कर लेना कि ठीक है साल भर मुझसे गलतियां हुई, बट बाबा एसएसपी बड़े भैया ने मुझे समझाया कि I have to read all this things. आप इतना पढ़ के जाओ, फिर देखो बच्चा कुछ नहीं होगा, तुम बढ़िया करके जाओगे, ठीक है ना। चलो मैं आपके साथ हमेशा हूँ, sachin sir physics Instagram पे जुड़े रहिएगा। सात्विक थॉट, आपके मन में अगर बहुत विचार गंदगी आ रही है ना बच्चा, हम आप sachin sir physics का दूसरा रूपा बाबा एसएसपी का देखेंगे। चलिए, आज तक कभी किसी को बच्चे को नहीं बताए थे, खाली आप समय निकले, अभी नहीं समय निकले तो सात्विक अंडरस्कोर थॉट पे एक बार हमको सुन लीजिएगा, ठीक है ना, बहुत शांति मिलेगी आपको बच्चा। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much, love you all, जय हिंद, see you all in the next class. Till then do whatever you want to do man, but don't trouble your mom and don't forget to revise all the things. जय हिंद बच्चा एंड ऑल द बेस्ट, मचा के आइए।